जय हिंद दोस्तों। लास्ट क्लास में दो क्वेश्चन बताए थे, क्लास छोटा था। आज बारह दशमलव चार, हालांकि आप अपने किताब में देखोगे तो उसमें लिखे हुए है, मतलब लिखे हुए तेरह दशमलव चार, लेकिन दरअसल वो है बारह दशमलव चार ही। तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है पहले नंबर में, उस शुरू में दिया गया है कि x greater than equal to one, ठीक है, और दूसरा इनइक्वेशन की बात करें तो y less than equal to four, दो गो इनइक्वेशन है। तो दोनों को बनाना है तो पहले आप इसका संगत समीकरण लिखो, संगत समीकरण लिखिए, और वैसे ही इधर भी आप इसका संगत समीकरण लिखो, दोनों का। इसका संगत समीकरण लिखोगे तो x बराबर वन हो जाएगा, और अगर इसका संगत समीकरण लिखोगे तो sorry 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 x नहीं y बराबर फोर हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, आपको नंबर लाइन बनाना है, और ऐसे तो ज़रूरत भी नहीं था कि हम इस तरफ ड्रॉ करें, सिर्फ y axis और x axis से काम चल जाता। फिर भी वन है तो one two three four five, one two three four five. अब करना क्या है, x अक्ष पर वन, तो x अक्ष पर वन यही वाला हो गया। यहाँ पे ऐसे एक लाइन ड्रॉ करो बस, और लिख दो x equal to one. अब यहाँ से कहानी होगा स्टार्ट। अब यहाँ से कहानी हो जाती है शुरू कि हम इसके राइट साइड वाला पोर्शन मतलब कंसीडर करें या लेफ्ट साइड वाला, तो वो इसको देखकर आप समझ सकते हैं कि x one से बड़ा। ऐसे तो स्टैंडर्ड इनइक्वेशन लिखने के लिए सिखा दिए हम कि वन को अगर इधर भेजोगे, वन को अगर इधर भेजोगे, वन को अगर इधर भेजोगे, इस तरह से स्टैंडर्ड वाला भी सिखाएं कि x minus one greater than equal to zero, हम ये भी सिखाएं तो भी आपको समझ में आएगा कि जीरो से बड़ा है। और जब कोई भी इनइक्वेशन जीरो से बड़ा हो और आप x नियामक को कंसीडर कर रहे हैं तो ये ध्यान रहे कि अगर जीरो से बड़ा है तो right side, right side, right side, और अगर जीरो से छोटा है तो left side, left, left, left. मतलब x के लिए, y के लिए तो ऊपर और नीचे होगा। जैसे y अगर प्लस में है तो y से ऊपर, और y अगर नीचे मतलब माइनस में है तो नीचे। ये सब सब बताए हुए हैं। फिलहाल ये समझ में आ रहा है जीरो से बड़ा, तो इसके राइट पोर्शन को हम इस तरह से साइडो कर देंगे ये वाला पोर्शन। लेकिन क्या ये सही है, देखते हैं, ठीक है। अब दूसरा y बराबर क्या है, चार, तो y बराबर चार ऐसे लिख दिए। और y बराबर चार लिख तो दिए, y बराबर चार, अब y बराबर तो चार लिखे हैं, ये देख के समझ में आना चाहिए कि y minus four less than equal to zero, मतलब ये वाला जो है जिसको हम y consider कर रहे हैं जीरो से छोटा, यानी इसके नीचे वाला पोर्शन, ये सभी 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 ये सब सभी हो जाएगा। लेकिन इस तरह से अगर आप बनाओगे तो ये हो जाएगा गलत, ठीक है। ये जो बना ये हो गया गलत, और जानबूझ के आपको गलत बताया गया कि आप ऐसे इमेजिन नहीं कर सकते हो, मतलब ठीक है ये आधा अधूरा सोच है, सही है। तो सही कैसे बनेगा वो अब हम बताते हैं। आप ये जानते हैं बनाने के लिए, ये भी जानते हैं बनाने के लिए, लेकिन दोनों को एक साथ अगर दे दें तो ये गलत हो गया। अब यहाँ ध्यान देना, सही कैसे बनेगा अब हम समझाने जा रहे हैं। इसी हिसाब को हम सही तरीके से कैसे बनाएंगे थोड़ा ध्यान से देखोगे। इसको हम ऐसे लिखेंगे x minus one greater than equal to zero, और इसको लिखेंगे y minus four less than equal to zero. और अब हम बताएंगे कि हाँ भाई इसका संगत समीकरण क्या है। ऐसे यहाँ से तो समझ में आ गया ये देखकर कि जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा जी मतलब x plus है, और x वाला जो भी आप समीकरण या जो भी आप लाइन ड्रॉ करोगे कह सकते हैं कि ये जो है x minus one एक टर्म वो जीरो से बड़ा है। अब बड़ा मतलब याद रहे बस सिर्फ राइट साइड, और ये तो जीरो से छोटा है, तो इसमें राइट या लेफ्ट नहीं चलता, ऊपर या नीचे, क्योंकि y जो है y को कंसिडर करोगे तो y ऊपर जाएगा या तो नीचे आएगा, तो छोटा है, छोटा है मतलब नीचे यानी कि डाउन, डाउनवर्ड। खैर संगत समीकरण हो जाएगा x minus one बराबर जीरो, तो x बराबर हो गया वन। यहाँ से लिखें y minus four बराबर जीरो, तो y बराबर हो गया फोर। वेट ए मिनट, बस कुछ टाइम दीजिएगा हमको। बस थोड़ा सा टाइम दो, सब सही कर देते हैं।
अब देखिए ये लिख दिए कि x बराबर वन, y बराबर फोर। अब हम एक कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ करते हैं। माइनस वाला पॉइंट ना तो y axis पे चाहिए और माइनस वाला पॉइंट ना ही x axis पे चाहिए। ऐसे तो एक अक्ष पे एक से ही काम चल जाएगा, तो एक ऐसे नहीं लिखना है, मतलब इतना लिखना है कि पहुंच जाए, क्योंकि y पे चार चाहिए, तीन चार पाँच, मतलब इस हिसाब से लिखना है कि यहाँ पर भी लिखे थे एक, क्योंकि जितना दूरी इधर लेंगे लगभग उतना इधर लेना है। हो सकता है कि हमसे हमसे यानी मेरे से मुझसे थोड़ी गलती हो जाए तो उसको माफ़ कीजिएगा। अगर इधर हम इतना लंबा लेंगे तो इधर भी उतने लेंगे, थोड़ा कम हो गया हमसे, दो तीन चार और ऊपर कहीं पाँच। x नियामक वन है, तो ये तो आप समझ चुके थे कि x अक्ष पे वन है। अब यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और लिख देंगे x बराबर वन। हाँ, ये स्पेशल है कि x वाला जो इनइक्वेशन है उसके राइट साइड आपको जाना था। ये ध्यान रहे कि हम इसके राइट पोर्शन को कंसीडर करेंगे बस। अभी पूरा ख़त्म नहीं हुआ, अभी और भी चलेगा, इसको आगे लेके जाए ऊपर तक, अभी और भी है। इस लाइन को ड्रॉ करो, y बराबर फोर, तो y बराबर फोर यहाँ है, इसको लिख देंगे y बराबर फोर। और ये तो डाउनवर्ड है, तो डाउनवर्ड ये भी हो सकता है, डाउनवर्ड ये भी हो सकता है, लेकिन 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 वैसा पोर्शन जो इसके डाउन साइड में आ रहा हो और इसके राइट साइड में आ रहा हो। जैसे राइट आने का तो ऊपर भी, लेकिन ऊपर नहीं जाना, मतलब ऐसा एरिया, ऐसा पोर्शन, ऐसा क्षेत्र जो इसके डाउन में आ जाए इसके राइट में। तो हम ये वाला पोर्शन, ये वाला ये वाला हिस्सा जहाँ तक जाए, नीचे तक भी जा रहा है तो जाने दो क्योंकि इसके नीचे है और जो ये लाइन है वर्टिकल उसके राइट है, तो ये वाला हिस्सा दोनों के लिए कॉमन है। और ये हिस्सा आप लिख सकते हैं कि x greater than one and y greater than sorry less than equal to four, यही होगा आंसर। ये सही हुआ आपका ग्राफ। पहले ग्राफ में जो गलती हुआ वो जानबूझ के, जब आप गलती ना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकेंड नंबर देखते हैं कि क्या है।
दूसरा नंबर क्वेश्चन अगर देखें तो दूसरे नंबर में है कि x greater than equal to five and y greater than equal to two. सबसे पहले अगर हो सके तो आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलो। स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब x minus five पाँच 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 इधर भेज दिए तो greater than equal to zero. सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में इन इक्वेशन को लिखेंगे। इधर भी चाहो तो y minus two greater than equal to इधर जीरो। अब आप इसको इसके संगत समीकरण के रूप में कन्वर्ट कर दोगे, मतलब x minus five बराबर जीरो। इसको भी इसके संगत समीकरण के रूप में कन्वर्ट कर दोगे तो y minus two बराबर जीरो। यहाँ से x बराबर फाइव और यहाँ से y बराबर टू। फिर से वही बात। अब देखो पिछले एक्सरसाइज में आप ये तो सीख चुके, मतलब सीख गए होंगे कि लेफ़्ट साइड कब रंगना है, राइट साइड कब रंगना है। रंगना नहीं बोलेंगे, शैडो करना है, छायांकित करना है। राइट साइड कब शैडो करना है, लेफ्ट साइड कब शैडो करना है, ये तो हम बता चुके हैं। तो वही दोनों के मिलान से आज जो हम बताने वाले वो ग्राफ बनेगा। और भागना नहीं है यार बीच में, इसलिए हम एक मिनट रोक के आपको समझा दिए, क्योंकि हम अंतिम अंतिम तक कुछ वैसा क्वेश्चन बता देंगे जो आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल इसको देखते हैं। फिर नीचे ड्रॉ नहीं किए क्योंकि माइनस की ज़रूरत नहीं, लेफ्ट साइड ड्रॉ नहीं किए क्योंकि माइनस की ज़रूरत नहीं। यहाँ बस ओ लिखें, इधर एक्स एक्सिस, इधर वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस पे ऐसे समझ में आ रहा है कि फाइव है, तो फाइव क्या आप हाईएस्ट पॉइंट पाँच ही मानोगे कि पाँच सबसे बड़ा था। एक दो तीन चार पाँच छः, बहुत हो गया। फिर ऊपर की तरफ अगर चलें तो वो भी वैसे ही मानेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः मान लिए। एक्स नियामक पाँच, तो यहाँ पे पाँच है। और चलो भाई इस बार स्केल स्केल हाँ स्केल एक्स अक्ष पर पाँच, यही मिल रहा है। तो इस तरह से हम लाइन ड्रॉ करेंगे। रही बात कि आपको ये सब नहीं आता तो देखो बाबू, ये सब चीज़ नाइन्थ में ही हम सिखा देते हैं। नाइन्थ का एक चैप्टर आपको मिलेगा नाइन्थ में, नियामक ज्यामिति, तो आप नाइन्थ का नियामक ज्यामिति देख लीजिए, बहुत अच्छे तरीके से हम उसमें समझाएं। नाइन्थ में अगर नहीं समझ पाए तो टेंथ का नियामक ज्यामिति, माफ़ कीजिएगा नियामक ज्यामिति ने, नाइन्थ में दो चर वाले रैखिक समीकरण, फिर टेंथ में भी देख लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। चलो ये लाइन जो ड्रॉ किए हैं वो किसके मदद से किए हैं, तो आप कह सकते हैं कि x बराबर फाइव, हम तो इसी की मदद से ड्रॉ किए। दूसरा y बराबर टू, तो y equal to मतलब y नियामक दो, तो y नियामक यही हो गया दो। A completely completely line, complete line, चाहो तो इस लाइन पे लिख लिख भी दो कि y बराबर टू। अब रही बात कि ये जो आप देख रहे हैं जीरो से बड़ा है, और ये सब चीज़ हम बारह दशमलव तीन में सिखा दिए थे, जीरो से बड़ा है, बड़ा है, बड़ा है, और अगर जीरो से बड़ा है तो राइट साइड x अगर आप मान रहे हो तो इसके राइट साइड, तो इसके राइट साइड ये भी हो सकता है, इसके राइट साइड ये भी हो सकता है, लेकिन एक मिनट एक मिनट, सिर्फ यही लाइन नहीं नहीं है, ये वाला भी है। ये क्या कहता है, ये भी वही बात बोल रहा है कि हम जीरो से बड़ा है, तो ये राइट या लेफ्ट नहीं चलता है, ये अप और डाउन चलता है, मतलब ऊपर या नीचे। तो जीरो से बड़ा है तो इसके ऊपर, तो अप इधर भी हो सकता है, अप इधर भी हो सकता है। तो हमको ये वाला पोर्शन चाहिए, क्यों? क्योंकि यही वो हिस्सा है जो इसके राइट साइड में है और भी है, और इस लाइन के ऊपर यही वाला हिस्सा, तो यही आंसर होगा। और यहाँ आप चाहो तो लिख सकते हो कि x greater than equal to five and y greater than equal to two। तो जिस हिसाब से क्वेश्चन है आंसर ये वाला होगा, ये सब नहीं रखना है आपको। Question number third.
थ्री, क्वेश्चन नंबर अगर थ्री की बात की जाए तो x plus two y greater than equal to बीस, और दूसरे की बात करें तो three x plus y less than equal to पंद्रह। X plus two y greater than equal to बीस, three x plus y less than equal to पंद्रह। दो। अब थोड़ा सा हट के आप अगर चाहते हो कि हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलें तो आपकी मर्जी, आप बदल सकते हैं, और नहीं तो इसे भी समझ में आ रहा है, ध्यान से देखो तो, कि अगर बीस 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 ट्वेंटी ट्वेंटी अगर इस तरफ आ भी गया तब भी तो ये बड़ा ही होगा जीरो से। तो ऐसे भी आप कह सकते हो कि ये देख कर ही समझ में आ गया कि इस का इसके मदद से जो भी लाइन ड्रॉ होगा उसके राइट साइड, और ये देख के समझ में आ गया कि इसके मदद से जो लाइन ड्रॉ होगा उधर है, मुंह उधर फारले है, वो बड़ा है, तो ये समझ में आ गया कि इसके मदद से जो भी लाइन ड्रॉ होगा उसके लेफ्ट साइड। बस ये समझने के लिए लिख दिए। बाकी दोनों का ही हम संगत समीकरण लिखेंगे, इसका भी लिखेंगे संगत समीकरण और इधर भी लिखेंगे संगत समीकरण। अगर हम इसके संगत समीकरण की बात करें तो x plus two y equal to twenty, दो को वैल्यू इधर फाइंड करना है, निकाल लेंगे। वैसे ही इधर अगर लिखें तो three x plus y is equal to fifteen, दो वैल्यू इधर निकालेंगे। और आप जो भी वैल्यू निकालेंगे पूरा स्थिर से ध्यान से, क्योंकि एक वैल्यू बहुत बड़ा आएगा तो दूसरा वैल्यू हो सकता है बहुत छोटा आ जाए, तो दोनों में तालमेल रखते हुए चलना। ऐसा नहीं कि अनर्गल मान लिया, पता चला कि चलो भाई अनर्गल ही मान लिया, हटा, क्या है आपको टेंशन दे। मान लो x बराबर zero, suppose that x equal to zero, अगर x equal to zero consider कर दिए, जीरो मान लिए, तो उतना तो आप समझ सकते हैं कि दो से ही कट जाएगा और y बराबर कितना आएगा दस। लेकिन अगर गलती से कोई y बराबर जीरो मान लिया तो भी आप बता दीजिएगा कि अगर ये जीरो हो गया तो x बराबर डायरेक्ट हो जाएगा बीस।
ठीक है, इधर x और y हम देते हैं, देखते हैं। जैसे x equal to फिर से जीरो मान लिए, अगर x zero मानते हैं तो y बराबर डायरेक्ट एकदम पंद्रह, लेकिन अगर कोई y zero मान ले तो फिर तीन से कटेगा और x बराबर होगा फाइव। अब इसमें और इसमें देखकर साफ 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 झलक रहा है कि माइनस वाला वैल्यू माइनस वाला वैल्यू यहाँ भी नहीं, माइनस वाला वैल्यू यहाँ पे नहीं, मतलब आप यहाँ देखो चाहे यहाँ देखो, minus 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 कहीं नहीं झलक रहा है। जब माइनस माइनस नहीं झलक रहा है तो आप इस तरह से कार्टेशियन प्लेन ड्रॉ करो, मतलब एक्स अक्ष पे और वाई अक्ष पे बस plus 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 plus, minus ना तो एक्स पे चाहिए और ना ही वाई पे। अब दस बीस पंद्रह लग रहा है तो एक काम करते हैं कि पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच के बीस, अब पाँच पचे पच्चीस, ऐसे मान लेते हैं। इधर वैसे ही मान लेते हैं, पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच के बीस, पाँच पचे पच्चीस मान लिए। अब पहले तो हम इसके मदद से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, जैसे एक्स जीरो और वाई दस, तो डायरेक्ट यही वाला वो पॉइंट है जहाँ पे बोलेंगे एक्स जीरो है और वाई दस है, ये वाला बिंदु। फिर दूसरे में एक्स बीस, मतलब ये वाला पॉइंट जहाँ पे एक्स बीस तो है लेकिन एक्स एक्सिस है तो यहाँ पे वाई ऐसे भी जीरो। अब आगे बढ़ने से पहले आगे बढ़ने से पहले आगे बढ़ने से पहले इन दोनों ही बिंदुओं को इन दोनों ही बिंदुओं को इन दोनों ही बिंदुओं को हम मिला देंगे। ये दोनों ही बिंदुओं को हम मिला दिए। रही बात की जो हम लाइन ये ड्रॉ किए, जो लाइन खींचे हैं, ये जो रेखा खींचे हैं, तो इस समीकरण के मदद से हम खींचे। ये वाला समीकरण है, ये वाला, क्योंकि एक रेखा है तो जाहिर सी बात है कि रेखा अगर है तो किसी रैखिक समीकरण रैखिक समीकरण के मदद से ड्रॉ किएंगे, और रैखिक समीकरण ये वाला है, x plus two y is equal to बीस। एक मिनट, अब अपने आप को यहाँ पर खड़ा कर लो नीचे और ऊपर की तरफ देखो, यहाँ पे खड़ा कर लो और ऊपर के तरफ देखो, यहाँ खड़ा करके ऊपर के तरफ देखो, आँख आपका ऊपर होना चाहिए। तो ये वाला होगा आपका राइट हैंड और हमको चाहिए भी क्या, राइट हैंड, तो लेफ्ट की ज़रूरत नहीं, बस राइट हो गया, ये पूरा पोर्शन राइट हो गया, इसको छोड़ दीजिए, कुछ मत करो। दूसरा यहाँ से एक्स जीरो वाई पंद्रह, मतलब एक्स है ही नहीं, सिर्फ वाई पंद्रह, तो यहाँ पे कहीं होगा जहाँ बोलेंगे एक्स जीरो और वाई पंद्रह। फिर एक्स पाँच, एक्स पाँच यहाँ पे कहीं हो जाएगा जहाँ बोलेंगे कि एक्स नियामक पाँच है और वाई नियामक जीरो है। तो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट दोनों को मिला देंगे, हाँ मिल गया। अब ये जो लाइन ड्रॉ किए हो किस समीकरण की मदद से, ये जो लाइनियाँ खींचे हैं ना, ये जो रेखा खींचे हैं, वो रेखा कौन से समीकरण के मदद से, तो समीकरण है थ्री एक्स प्लस वाई बराबर में पंद्रह। लेकिन एक मिनट, इसके तो लेफ्ट जाना है, तो अपने आप को नीचे खड़ा करो और ऊपर की तरफ देखो, नीचे खड़ा करो और ऊपर के तरफ, मतलब यहाँ खड़ा हो जाओ नीचे पॉइंट पे और ऊपर की तरफ देखो, तो आपका राइट हैंड इस तरफ होगा, लेकिन राइट हैंड नहीं, आपको तो लेफ्ट हैंड चाहिए, तो लेफ्ट ये वाला हो सकता है, लेफ्ट ये वाला भी हो सकता है। यहाँ के साथ साथ यहाँ क्यों लिखे, क्योंकि यही वाला वो पोर्शन है, देखो और भी ड्रॉ कर देते हैं इस तरह से, ये ठीक है, जितना लंबा चला जाए, यही वाला वो पोर्शन है जो कि पहले वाले लाइन, ये वाला ध्यान से देखना, देखो इस जगह पे ध्यान देना थोड़ा सा, हम मार्कर चेंज किए ग्रीन मार्कर, ये ध्यान देना, ये जो ग्रीन मार्कर चल dot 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 dot, इसके राइट साइड, इसके राइट साइड, इसके राइट साइड, राइट साइड तो ये भी है, लेकिन उधर हम राइट साइड कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि इसके right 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 तो ये वाला हो गया। तो यही क्यों कंसीडर किए, क्योंकि इसका राइट हो और इस लाइन के left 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 left, तो ये वाला पोर्शन है जो कि इसके तो राइट साइड में कह सकते हैं और इसके लेफ्ट साइड, मतलब यही वाला वो पोर्शन है जो एक लाइन के, एक मतलब क्या, इसके राइट साइड चल गया और इस लाइन के लेफ्ट, इसके लेफ्ट, ये वाला पोर्शन जैसे अगर देखें, ये वाला हिस्सा देखें तो इसका तो लेफ्ट है, इसके लेफ्ट में है, लेकिन इसके राइट में नहीं, मतलब यही वाला हिस्सा जो है वो इसका राइट और उसका लेफ्ट। आप यहाँ चाहो तो लिख सकते हो कि x plus two y greater than equal to twenty, और इसको लिख सकते हो three x plus y less than equal to fifty, ये वाला हिस्सा, ये आंसर होगा।
फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखो, अगर एक हिसाब आप समझ गए ना तो दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा जितना भी हिसाब है सब आपसे खुद बन जाएगा। हम बताएं चाहे तो नहीं बताएं, लेकिन फिर भी मेरा कर्तव्य, मेरा काम है कि हम हर एक हिसाब आपको बताएं। तो हम एक एक हिसाब सॉल्व करके आपको बता देंगे और आपको यही कहेंगे कि आप भले ही इस वीडियो को टू एक्स पे देखो, लेकिन देख लो यार, कम से कम टू एक्स से ही सही, लेकिन देख लो, ठीक है, देख लो, जिससे कि गलती होने का चांस कम से कम हो। Question number four, x plus y greater than six, इस बार सिर्फ ग्रेटर देन है। और दूसरे इक्वेशन की बात करें तो two x minus y greater than zero, x plus y greater than six, two x minus y greater than zero. देखते हैं, देखिए इसको आप इतने से समझ सकते हैं कि छः से बड़ा है। अगर ये छः से बड़ा है तो एक बात श्योर हो जाता है कि जब ये सम मतलब ये जो टर्म है, समीकरण तो नहीं बोल सकते हैं, ये जो बहुपद है, ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो व्यंजक है, अगर वो छः से बड़ा है तो जीरो से भी बड़ा होगा। जीरो से बड़ा होने का मतलब है कि इसके मदद से जो लाइन ड्रॉ करेंगे उसके राइट साइड आप कंसीडर कीजिएगा। और ये भी, ये तो जीरो से बड़ा है, तो वही बात है कि जीरो से बड़ा है मतलब कि राइट साइड, और कंसीडर किसको कर रहे हैं, एक्स को, इसलिए राइट साइड। अगर कोई वाई को कंसीडर कर ले, मतलब वाई को कंसीडर करने का मतलब है कि हम पहले भी पढ़ाए हैं, वाई को कंसीडर करने का मतलब ये होता है कि आप वाई को कंसीडर करने का मतलब ये होता है कि आप वाई के पहले वाई के पहले माइनस वाई के पहले माइनस वाई के पहले माइनस वाले चिन्ह को बर्दाश्त नहीं कर सकते, ये होता है। अगर y के पहले माइनस का साइन आ जाए तो आप किसी भी तरह से उसको प्लस में कन्वर्ट कर देंगे, या तो माइनस वन से गुना करके या माइनस वन से भागा देके।
जब आप y को कंसिडर कीजिएगा तब, और अगर y को कंसिडर करेंगे तो उस वक्त हम लोग ऊपर या नीचे बोलते हैं। लेकिन जब x के आगे आप कंसिडर कर रहे हैं कि प्लस प्लस प्लस, तो लेफ्ट या राइट। और इत्तेफाक से अगर दोनों प्लस है तो दोनों में से किसी को भी मानो सही हो जाएगा। लेकिन हम शुरू से ही x consider कर रहे हैं। चलो बनाना शुरू करते हैं। अब दोनों ही असमीकरण के लिए पहले लिखाएगा दोनों का संगत समीकरण। इसके संगत समीकरण की बात करें तो x plus y greater than six, इसके संगत समीकरण की बात करें तो two x minus y, sorry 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 यहाँ पर भी गलती हो गया, इक्वल टू जीरो। अब तो वैल्यू फाइंड करो, तो वैल्यू के लिए आप एक बार x को जीरो मानो तो y बराबर छः, और अगर y zero मानो तो x बराबर छः। यहाँ भी वैसे ही वैल्यू फाइंड करना है, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप x बराबर वन कंसिडर कर लो, x equal to one, तो देखोगे कि y बराबर टू आता है। और अगर x बराबर टू कंसिडर कर लेते हैं दो, तो देखोगे दो दूनी चार, यानी y बराबर चार आता है। चलो अब माइनस वाला तो माइनस वाला माइनस वाला वैल्यू ना इसमें है ना ही माइनस वाला वैल्यू यहाँ पे है। Minus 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 नहीं है, इसमें भी कोई नंबर माइनस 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 नहीं है, मतलब सब प्लस में है। तो अगर माइनस वाला नंबर नहीं है तो हम यही प्रयास करेंगे कि एक्स अक्ष पे हम सिर्फ प्लस वाला वैल्यू लिखें और वाई अक्ष पे भी सिर्फ प्लस वाला वैल्यू लिखें, क्योंकि ना तो माइनस यहाँ नज़र आ रहा है ना ही माइनस वहाँ नज़र आ रहा है, तो फालतू के क्यों बर्बाद करें। और एक दो भी जाए, चलो एक दो से ही शुरू करते, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, बहुत लिख दिए आठ तक तो। वाई पे भी एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। अब पहले हम इस समीकरण को कंसिडर करते हैं, इस समीकरण पे ध्यान देते हैं कि x zero और y छः, तो यहाँ पे आ जाइए, जहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे जहाँ पे x zero है y पे छः, y नियामक, x नियामक छः है और y नियामक जीरो, तो ये वाला पॉइंट हो गया जहाँ x नियामक छः, और इसको और इसको ये दोनों बिंदुओं को हम मिलाएंगे, लेकिन इस बार स्केल छोटा हो जाएगा ना, इस बार कंप्लीट लाइन नहीं चलेगा, इस बार इस बार कंप्लीट लाइन नहीं चलेगा। बोलो क्यों? क्योंकि कहीं इक्वल का साइन है तो डॉटेड लाइन से। हाँ ये अलग बात है कि आप लिख दीजिए कि एक्स प्लस वाई ऊपर वाला या नीचे वाला। तो हम पहले भी सिखा चुके हैं आपको कि इन इक्वेशन है और इन इक्वेशन के मदद से आप लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। इन इक्वेशन के मदद से आप एक पोर्शन कवर कर सकते हो। मतलब जो कार्टेशियन प्लेन होता है वो राइट साइड वाला पूरा पोर्शन या लेफ्ट साइड वाला पूरा पोर्शन, मतलब आप क्षेत्रफल कंसीडर कर सकते हो, क्षेत्रफल कवर कर सकते हो, क्षेत्रफल को आप लपेट सकते हो, क्षेत्रफल को आप रंग सकते हो। मतलब उसका जो आंसर आता है इन इक्वेशन का वो पूरा के पूरा एक क्षेत्रफल आता है। लेकिन ये लाइन जो है वो लाइन किसी समीकरण से बना होगा और समीकरण ऊपर वाला नहीं नीचे वाला, इसीलिए आप इसको लिखेंगे x plus y is equal to six, क्योंकि ये लाइन समीकरण समीकरण की मदद से ड्रॉ हुआ। वो अलग बात है कि यहाँ देख के लग रहा है राइट साइड सर, तो अपने आप को नीचे खड़ा किए, ऊपर देखें तो ये वाला पोर्शन राइट, कहीं भी हो सकता है, यहाँ से भी राइट। अभी हम डिसाइड नहीं करेंगे क्योंकि अभी बाकी है। एक्स नियामक वन, एक्स के वन वाई के टू, यहाँ पर मिला, यहाँ बोलेंगे एक्स के नियामक वन, वाई के नियामक दो, फिर एक्स के नियामक दो और वाई के नियामक चार। तो यहाँ पर कहीं होगा जहाँ पे बोलेंगे एक्स के नियामक दो और वाई के नियामक चार। और अगर एक्स जीरो होता, मान लिया जाए कि एक्स जीरो होता, मान लेते हैं, तो वाई भी जीरो होता। मतलब लुक एट this, मतलब इसको इस तरह से थोड़ा सा गड़बड़ी हो गया हमसे, यहाँ कहीं होगा, मतलब dot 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 zero zero से जाना है यहाँ से। यहाँ पर भी वही बात कि ये जो लाइन ड्रॉ किए हैं वो किस समीकरण के मदद से, समीकरण की बात की जाए तो टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, इसके तो हम राइट बता दिए, राइट बता दिए, राइट बता दिए, राइट बता दिए, लेकिन इस लाइन के राइट या लेफ्ट ये तो बोले ही नहीं। तो यहाँ से देखिए ये कहता है कि मेरे भी राइट, तो इसका राइट तो ये वाला पोर्शन होगा, लेकिन ये एरिया बेकार है। क्यों? क्योंकि इसका राइट है लेकिन बेचारा ऊपर तो राइट है नहीं, तो ये गया। हाँ, लेकिन ये वाला जो पोर्शन है वो हम कहेंगे कि इसका इसका तो खैर राइट है ही है, इसके राइट साइड में है, और उतने ही नहीं, ये भी कहता है कि ये वाला जो पोर्शन है वो तो मेरे भी राइट साइड में, तो इधर पूरा के पूरा हम शैडो पोर्शन दिखा देंगे। फिर लिख देंगे कि ये जो एरिया है वो x plus y greater than six cover किया, और नहीं तो two x minus y greater than zero cover किया, तो आंसर ये होगा ग्राफ। ध्यान से बाबू, क्योंकि इस बार एक ही क्वेश्चन में दो दो इनइक्वेशन है। जैसे पहले क्या था कि एक का कोई इनइक्वेशन रहता, इस बार दो दो इनइक्वेशन है। चार तक हो गया, और जितना टाइम हम पढ़ाते हैं मेरा टाइम भी पूरा हो गया। आधा घंटा से ज़्यादा का वीडियो नॉर्मली हम नहीं बनाते हैं, तो आधा घंटा क्लास हो गया। और हाँ, आते वक्त ही बोलना चाहिए था, माफ़ कीजिएगा, ठीक है। आज दुर्गा पूजा है, तो सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से दुर्गा पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद किए हैं कि आप लोग ये वीडियो जब देख रहे होंगे तब तक आप मेला वेला घूम के आ गए होंगे, दुर्गा माता का दर्शन करके आप लोग आ चुके होंगे। तो माता की कृपा से आपका जीवन सुखमय गुजरे और जो आप सोचे हैं लाइफ में करने के लिए वो आपको हासिल हो, वो आपको प्राप्त हो। तो मिलते हैं अगले क्लास में, इसके आगे का जो भी क्वेश्चन है उसके साथ में, इसी चैनल पर इसी समय पर। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए और पढ़ने के साथ साथ लाइफ को भी एंजॉय कीजिए। लेकिन हाँ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एंजॉय मतलब एक हद तक। अगर लगे कि आपका दिमाग हैंग कर रहा है, हम चौबीस घंटे में अगर आठ घंटा सोते हैं और आठ घंटा अपने लिए हम बिता देते हैं, आठ घंटा में नहाना, खाना पीना, हंसना रोना, टीवी देखना, ये वो, देखो शॉर्ट्स के पीछे मत भागना। हम हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करते हैं जो मेरी बातों को समझते हो, शॉर्ट्स के पीछे मत भागना। यूट्यूब पे भी अगर आप यूट्यूब पे भी देखते हो तो कोई वेब सीरीज़ देख लो, किसी का सीरियल देख लो, किसी का फिल्म देख लो, वो अच्छा है, लेकिन शॉर्ट्स आपको फंसा देगा, माइंड डाइवर्ट कर देगा। वो होता क्या है कि आपको आदत हो जाएगा शॉर्ट्स देखने का, फिर आप लंबे लंबे क्लास नहीं देख पाइएगा। और आगे जाके आप बड़ा बड़ा जब क्लास मतलब कहीं जाओगे तो तीन घंटा में आ, इस तरह से करने लगो, मतलब मन नहीं लगेगा पढ़ने में। कृपया करके लाइफ को एंजॉय कीजिए, लेकिन इस तरह से कि जो आपको आदत डाल दे। तीन घंटा अगर आप फिल्म देख सकते हैं तो तीन घंटे आप पढ़ाई भी कर सकते हैं। लेकिन शॉर्ट्स जो देखता है ना, उस शॉर्ट्स के जैसा ही पढ़ना भी चाहता है, जल्दी जल्दी में पढ़ना चाहता है, सोचता है जल्दी जल्दी में सब चीज़ हासिल करके और हम तो एकदम आई ए एस ऑफिसर बन जाए। This is not possible.
और हार्ड वर्क हार्ड वर्क होता है, स्मार्ट वर्क जैसा मेरे जीवन में कुछ नहीं, ठीक है। स्मार्ट वर्क का मतलब क्या है कि जो काम आपको करना है दो घंटे में वो आप दो मिनट में करके निकल जाइएगा, तो देखिए वो मशीन के थ्रू होता है। अगर आपको करना है तो आपको मेहनत ही करना होगा, आप अपनी मेहनत से मशीन बनाइए। चलिए ज़्यादा बात को बढ़ाते नहीं, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।